अगर हम लोग बात करते हैं power system की, तो आपने कुछ इस तरीके के पोल्स हमने जनरली देखे होंगे। ये डिफरेंट types of poles हैं जो कि आपने कहीं ना कहीं अपने आसपास power system में या कभी आप जब ट्रैवल करते हैं तो रास्ते में आपने देखे होंगे। ये इनमें से कोई ना कोई पोल पे आपको वायरिंग करते हुए देखे होंगे या transmission या फिर distribution में ये सब यूज़ होते हैं। तो आज का जो लेक्चर है वो पूरा हम लोग डेडिकेटेड कर रहे हैं इस काम के लिए। हम लोग जानेंगे कि कितने तरीके के पोल्स होते हैं और वो कैसे, कहाँ किनका इस्तेमाल करना है और कब कौन से पोल का हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ हम ये देखेंगे किसमें क्या डिसएडवांटेज है, कॉस्ट किसकी ज़्यादा है, ये सब चीज़ों का एनालिसिस करेंगे इस लेक्चर में। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ कि पोल्स की ज़रूरत क्यों पड़ी power system में, transmission में पोल्स कहाँ से आए, तो एक्चुअली फॉर एग्जांपल मान के चलते हैं मेरे पास एक जनरेटर है, एक अल्टरनेटर है जिससे हम एसी सप्लाई जनरेट कर रहे हैं और एक लोड है जिसको मुझे सप्लाई करना है। अब जनरली जो ये लोड और ये जो generation होता है ये काफ़ी ज़्यादा दूरी पे होता है, तो एक अप्रॉक्सीमेट लेंथ ले लेता हूँ मैं सौ किलोमीटर, यानी कि जहाँ पे मुझे ज़रूरत है power की और जहाँ पे power जनरेट हो रही है उनके बीच में सौ किलोमीटर का लगभग डिस्टेंस है। नाउ अगर मैं यहाँ पे इस वायर को एक वायर कनेक्ट करूँ इन दोनों के बीच में, तो वायर कुछ इस तरीके से जाएगा, यानी कि generation से निकलेगा जनरेटर से और ज़मीन पे ऐसे ही पड़ा रहेगा और लोड पे जाके जुड़ जाएगा। नाउ ये जो ज़मीन पे पड़ा वायर है ये काफ़ी ज़्यादा प्रोन होगा आसपास के रिस्क से। भाई हो सकता है कोई जानवर इसे काट जाए, हो सकता है गाड़ियाँ इस पे से निकलें, हो सकता है कि कहीं कोई ड्रिल हो रही हो, खुदाई हो रही हो, उसमें ये वायर कट जाए। तो ये जो तरीका है, यानी कि जो अगर हम लोग वायर जस्ट ऐसी निकाल के ज़मीन पे छोड़ देंगे तो ये बहुत ज़्यादा रिस्की, रिस्की कंडीशंस हो जाएंगी। तो हम लोग क्या करते हैं, इस वायर को सपोर्ट देने के लिए हम लोग क्या करते हैं, पोल्स को लगाते हैं। ना ये पोल्स क्या करते हैं, हम लोग इस वायर को उठा के इन पोल्स पे टांग देते हैं और कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर हमें मिलता है। So this is quite safe. हम लोग नीचे से अपनी गाड़ी निकाल सकते हैं, लोग निकल सकते हैं और कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। तो अगर हम बात करें कि Electrical Poles आई क्यों, क्यों ज़रूरत पड़ी power system में, तो मैकेनिकली सपोर्ट करने के लिए transmission एंड distribution के पर्पस में इलेक्ट्रिक power को ट्रांसमिट और distribution करने के लिए जब हम इलेक्ट्रिक power को करने की कोशिश करेंगे तो जो transmission लाइंस हैं उनको मैकेनिकली सपोर्ट करने के लिए हमें इनकी ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। So this is an important question, क्योंकि हम लोग कई बार चीज़ें पढ़ते हैं। मेरा काम ये रहता है कि जब भी आप पढ़ें तो उसकी सारी बेसिक चीज़ें आपको पता हो, बैकग्राउंड एकदम क्लियर होना चाहिए। तो ये बहुत ही कॉमन सी बात है, आपको बहुत सारे लोगों को पता होगी, लेकिन जिनको नहीं पता है तो ये बात क्लियर हो गई होगी कि पोल्स की ज़रूरत ही क्यों पड़ी। नाउ इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या होने चाहिए, यानी कि जब हम पोल्स को डिज़ाइन करने चलते हैं, हमने देखा कि पोल की ज़रूरत पड़ी कि तार जो ज़मीन पे पड़ा था उसको हम ग्राउंड क्लियरेंस देंगे और एयर टू एयर मूव कराएंगे with the help of pole support. तो अब पोल में क्या-क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए जो हम देख रहे हैं, तो सबसे पहली क्वालिटी होनी चाहिए कि भाई वो कंडक्टर के वेट को संभाल सके, क्योंकि क्या है कि कंडक्टर हैवी conductors होंगे। For example high voltage transmission हो रहा है, करंट ज़्यादा होगा वहाँ पे, तो वहाँ पे इतने हाई वोल्टेज transmission में जब हम conductors यूज़ करते हैं तो काफ़ी हैवी कंडक्टर होंगे, तो कंडक्टर का वेट संभाल सकें। अगर हम बात करते हैं distribution साइड की, तो जैसे घर के पास, तो वहाँ पे हमारे कंडक्टर का वेट कम होता है, पर फिर भी वहाँ पे भी जो टावर यूज़ करेंगे वो इतना होना चाहिए कि वो उस पर्टिकुलर कंडक्टर का वेट संभाल सके। हर बार एक one of the major concern है कि जो आपका टावर है वो आपका वेट संभाल सके। दूसरी चीज़, टावर के खुद का जो वजन है वो कम होना चाहिए विदाउट कंप्रोमाइजिंग द स्ट्रेंथ. मतलब हमें ऐसा टावर नहीं बना लेना है कि जो बहुत हैवी हो, ठीक है, जो मतलब बहुत ही ज़्यादा टिकाऊ हो। टिकाऊ होना चाहिए, मतलब स्ट्रेंथ होनी चाहिए टावर के अंदर, पर उसका वेट बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए। बिकॉज अगर बहुत ज़्यादा वेट लोगे तो बहुत ज़्यादा मटेरियल खर्च हो जाएगा, और वेट बढ़ाने मतलब अगर हैवी वेट लेते हैं तो मटेरियल काफ़ी अगर खर्च हो गया तो ऑब्वियस ही चीज़ है उसको, उसमें कॉस्ट बहुत ज़्यादा लग जाएगी। तो हम क्या चाहते हैं कि जो भी हमारा टावर है उसका वेट कम हो लेकिन स्ट्रेंथ कंप्रोमाइज़ नहीं होनी चाहिए, मतलब ताकत हो लेकिन वजन ज़्यादा ना हो। तो ये एक हमारी असेंशियल रिक्वायरमेंट है। दूसरी बात, लॉन्ग लाइफ स्पैन, ऑब्वियस सी बात है, आप कहीं टावर लगा रहे हैं तो वो जल्दी कोरोड ना हो बारिश से, और उसकी लाइफ स्पैन काफ़ी ज़्यादा हो, काफ़ी लंबी उसकी लाइफ हो, जिससे कि हमें बार बार उसकी मेंटेनेंस ना करनी पड़े। लो मेंटेनेंस दूसरा वाला एक जो बात है वो उसी से रिलेटेड है कि एक बार आपने टावर लगा के छोड़ दिया तो जनरली ऐसा नहीं हो रहा है कि टावर कहीं से ख़राब हो रहा है, कहीं टूट रहा है, ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ठीक है। लास्ट में easy to access transmission line for maintenance, इसको भी समझ लो कि मतलब हम टावर ऐसा बनाना है कि अगर transmission line में कोई दिक्कत आ गई तो हम टावर पे चढ़ के उस transmission line को सही कर सकें, ठीक है। तो जो transmission line उस टावर से जा रही है, क्योंकि देखो अल्टीमेटली टावर का काम है transmission line को कैरी करना। अब अगर transmission line में कोई दिक्कत आ गई तो हम क्या चाहेंगे कि हम टावर पर चढ़ के उस transmission line को सही कर सकें। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट मेजर है, एक इंपॉर्टेंट पार्ट है कि टावर जो है वो इतना ईजिली एक्सेस होना चाहिए, टावर पे चढ़ के लाइन को छूना, ताकि हम उन्हें मेंटेन कर सकें। क्लियर हो रहा है? आप देख सकते हो जो बड़े बड़े टावर होते हैं वहाँ पे स्टेयर्स दी होती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल इस पर्टिकुलर पिक्चर में ये जो आपके सामने है, इसमें मैं आपको दिखाता हूँ। देखो अगर जिन्होंने देख लिया है वो बहुत अच्छी बात है, जिन्होंने नहीं देखा वो देखें। ये देखो, ये स्टेयर्स देख रहे हो यहाँ पे, ये देखो ये ये दिख रही है यहाँ पे, ये देखो ये स्टेयर्स दी हुई हैं। ये स्टेयर्स क्यों दी गई हैं कि फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे कहीं कोई दिक्कत आ जाए या इंसुलेटर, ये इंसुलेटर है, ये आपको पता होगा, दीज आर इंसुलेटर्स. तो अगर इंसुलेटर में कोई दिक्कत आती है या इस transmission line में कोई रिपेयरिंग करनी है तो यहाँ पे हम इस टावर पे चढ़ के यहाँ तक चढ़ सकते हैं और इसको रिपेयर कर सकते हैं। So this is an important part कि easy to access transmission lines, ठीक है, transmission line को हम ईजिली एक्सेस कर सकें मेंटेनेंस के लिए। नाउ नेक्स्ट पार्ट आता है कि टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रिकल पोल कितने हो सकते हैं। तो बेसिकली आपने इस तरीके के पांच मोटे मोटे तौर पे ये पांच Electrical Poles देखे होंगे अपनी लाइफ में, ठीक। पहली वाली बात कर लेते हैं, ये है Wooden Poles, ये बहुत रेयरली एग्जिस्ट करते हैं, ये पहले के ज़माने में यूज़ होते थे। दूसरे हैं स्टील ट्यूबुलर, ये बहुत कॉमन पोल्स हैं। तीसरे हैं Rail Electric Poles, ये तो आपने जब अब आजकल इंडिया में बहुत ईजिली ये विजिबल हैं, हर जगह लगभग हमने इलेक्ट्रिकल लाइन को इलेक्ट्रीफाई कर दिया है रेलवे लाइंस को, तो वहाँ पे आपको इलेक्ट्रिक जनरेट जो भी इलेक्ट्रिकल लोकोमोटिव्स हैं वहाँ पे आपको ईजिली विजिबल होंगे। चौथे हैं ये आपके लैटिस स्टील, और ये तो बहुत कॉमन है, जब भी आप कभी बस से निकलते होंगे तो रास्ते में आपको हाईवे पे चलते हैं तो आपको ये बहुत ईजिली विजिबल हो जाएंगे। एंड लास्ट है Concrete Poles, ठीक है, ये आपके घर के पास दिखने वाले सबसे ज़्यादा कॉमन पोल्स हैं, तो घर के जस्ट बाहर निकलोगे तो Concrete Poles आपको ईजिली दिख जाएंगे। नाउ इस लेक्चर के अंदर हम इन सभी के ऊपर चर्चा करेंगे और देखेंगे किसके क्या एडवांटेज हैं, कहाँ किसको इस्तेमाल करना है। सबसे पहले Wooden Poles की अगर बात कर लें तो ये वुडन पोल जो थे ये पहले के ज़माने में यूज़ होते थे जब power system अर्ली स्टेजेस में था, क्योंकि तब हम लोगों ने इतनी रिसर्च नहीं की थी और हम लोग एक लकड़ी की स्ट्रेंथ पे काफ़ी भरोसा करते थे, ठीक है। एक बड़ा बात, ये यूज़ होते हैं एल टी लाइन्स में। एल टी मतलब low tension line में। देखो भाई वुड है तो वुड वैसे ही एक तो वीक है, तो ज़्यादा हम इस पर हैवी कंडक्टर नहीं लगा सकते, इसीलिए हम इनका इस्तेमाल करते हैं low tension लाइन्स में, यानी कि घर के पास। तो जो अर्ली फेज था power system का, तो वहाँ पे नाइन्टीज़ में, तो वहाँ पे क्या होता था कि जो घर के पास के जो पोल्स होते थे वो लकड़ी क्योंकि ईजिली अवेलेबल थी तो हम लोग लकड़ी के ही पोल्स इस्तेमाल करते थे। तो low tension line में इनका इस्तेमाल करा जाता था। डिवीज़न अगर हम बात करें तो on the basis of weight of conductor, यानी कि जो लकड़ी के जो पोल्स होते थे वुड पोल्स, ये इन एक जो आ, कह सकते हैं जो कैटेगराइज करा गया इसको on the basis of weight of conductor पे। यानी कि अगर हम बात करते हैं तो दो तरीके की लकड़ियों का मेनली इस्तेमाल करते थे, और भी होंगी लेकिन मेजॉरिटी में दो थी, एक शॉल की वुड थी और एक थी गर्जन वुड। तो ये क्या था, शॉल वुड जो थी वो कंडक्टर जो थे वो लाइट कंडक्टर को पकड़ती थी और गर्जन वुड का इस्तेमाल हम लोग हैवी कंडक्टर को होल्ड करने के लिए करते थे। तो अब अगर हम बात करते हैं Wooden Poles की कैटेगराइजेशन की, तो ऑन द बेसिस ऑफ कि कितने वेट का कंडक्टर पकड़ना है, होल्ड करना है। ज़्यादा वेट का करना है तो गर्जन वुड ले लो, हल्के वेट का करना है तो शॉल वुड ले लो, और ज़्यादा करना है तो और कोई बहुत सारे ऐसे आपको एग्जाम्पल मिल जाएंगे, ठीक है। तो I hope समझ में आ गया। तो मोटे मोटे तौर पे यानी कि इनका जो कैटेगराइजेशन था Wooden Poles का, वो ऑन द बेसिस ऑफ कितने वेट का कंडक्टर को होल्ड करना है। नेक्स्ट बात करते हैं Steel Tubular Poles. ये भी बहुत कॉमन पोल्स हैं, ये आपने आसपास अपने ईजिली विजिबल होंगे, देखे होंगे आपने घरों के नुक्कड़ पे लगे हुए। इनकी खास बात क्या होती है, ये हाई लोड बेयरिंग कैपेसिटी होती है। देखो स्टील है, ऑब्वियस सी बात है, तो स्टील हम जानते हैं कि स्ट्रेंथ के लिए जाना जाता है। तो Steel Poles, Tubular Poles जो होते हैं, इनके अंदर तगड़ी लोड कैपेसिटी, लोड को बियर करने की। लोड मतलब यहाँ पे पोल्स के लिए लोड क्या होता है, वेट ऑफ कंडक्टर। क्लियर हो गया। तो ये बात ध्यान रखना। इलेक्ट्रिकली अगर हम बात करें लोड की, इलेक्ट्रिकल में, तो इलेक्ट्रिकल में लोड का मतलब होता है करंट या power, ठीक है, करंट और power. लेकिन अगर हम बात करते हैं मैकेनिकल लोड की, तो मैकेनिकल लोड में इस for example load for load for tower, यानी कि पोल्स की अगर लोड की बात करें तो it is basically the weight of conductor, weight of conductor की कितना वेट का कंडक्टर हमें होल्ड करना है, ठीक है। तो ये बात समझ में आ गई होगी। तो ये जो होते हैं इनके अंदर लोड बेयरिंग कैपेसिटी बहुत तगड़ी होती है, ऑब्वियस सी बात है। Next, higher than the wood poles, तो वुड पोल्स से ये तगड़े, काफ़ी ज़्यादा तगड़े होते हैं, ठीक है। लेकिन क्या होता है, इनकी डिमांड बहुत कम होती है। रीज़न क्या है, क्योंकि इनकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, यानी कि ये जो स्टील पोल्स होते हैं इनकी डिमांड कम होती है compare to the other poles, क्योंकि इनकी कॉस्ट यार महंगा पड़ता है, स्टील यूज़ कर रहे हो, ठीक है। और generally used in both H T and L T lines. तो ये वाले जो पोल हैं ये तुम्हें high tension line में भी दिख जाएंगे और low tension line में भी दिख जाएंगे। ये इनकी खूबसूरती है कि इनका इस्तेमाल हम लोग दोनों में, क्योंकि देखो ऑब्वियस सी बात है, अगर हम बात करते हैं high tension line की तो मोटे कंडक्टर और low tension line की मतलब पतले conductors, तो दोनों ही दोनों केस में यानी कि high tension और low tension line में जो conductors हैं उनका वेट अलग अलग है, लेकिन क्योंकि इनकी स्ट्रेंथ अच्छी खासी स्ट्रेंथ है तो इनका इस्तेमाल हम दोनों ही कंडक्टर को होल्ड करने के लिए कर सकते हैं। टाइप्स की बात कर लें तो दो तरीके के होते हैं, एक होते हैं स्टेप्ड पोल और एक होते हैं स्वेज्ड पोल, ठीक है, स्वेग्ड पोल।
नेक्स्ट बात करते हैं Concrete Electric Poles की। अगर हम लोग बात कर लें तो भाई हमने क्या करा, वुड देखे, हमने स्टील देखे, ना एक बीच की कैटेगरी निकाली, वो थे ये सीमेंटेड। यानी कि हमने क्या करा, इनका इस्तेमाल हम लोग करते हैं L T and H T lines में। ये क्या होते हैं, ये सीमेंटेड पोल्स होते हैं, सीमेंट से हमने बना के पोल्स को खड़ा कर दिया और इनको बनाना बड़ा आसान है, हमें कहीं जाना नहीं है, एक फ्रेम तैयार करा, वहाँ पर सीमेंट डाला और हमारा पोल तैयार हो गया। स्टील के केस में हमें ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, वुड के केस में भी हमें लकड़ियाँ वकड़ियाँ काटनी पड़ेंगी, यहाँ पे सीमेंट लाए, गोला बनाया और तैयार हो गया पोल्स। तो ये क्या होते हैं, बहुत ही कॉमनली एग्जिस्ट करते हैं और ईजिली अवेलेबल होते हैं। साथ ही साथ ये इनका भी इस्तेमाल हम लोग दोनों के लिए कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इनकी भी बेयरिंग कैपेसिटी अच्छी होती है। यानी कि केवल वुड एक ऐसा है जिसकी बेयरिंग कैपेसिटी थोड़ी कम है, ऑब्वियस सी बात है, वुड थोड़ा सा वीक मटेरियल आ जाता है, या कह सकता हूँ मैं वीकेस्ट मटेरियल है वुड, क्योंकि उसमें नेचुरल वुड है और वो बेंड कर जाता है समय के साथ, इतना स्ट्रांग नहीं होता। इसीलिए वुड पोल हमेशा low tension में यूज़ करेंगे, बाकी चाहे स्टील हो या कंक्रीट हो, हम इनका इस्तेमाल लो और high tension दोनों में कर सकते हैं। टाइप्स की बात करें तो ये दो तरीके के होते हैं। एक होते हैं पीसीसी, मतलब प्लेन सीमेंट कंक्रीट, हमने जस्ट सीमेंट लिया और उसे खांचे में डाल के पोल तैयार कर दिया। दूसरे होते हैं आरसीसी, इसके अंदर हमने क्या करा, स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए हमने रीइंफोर्समेंट भी प्रोवाइड करी। आपको याद होगा हम लोग कंडक्टर में भी बात करते हैं, ए सी एस आर कंडक्टर। तो जब भी आप रीइंफोर्समेंट की बात करोगे, ठीक है, तो रीइंफोर्समेंट में क्या होता है कि हम लोग एक एक्स्ट्रा स्टील की रॉड या आयरन की रॉड का इस्तेमाल करते हैं ताकि हम उनको स्ट्रेंथ दे सकें। तो इसके अंदर क्या होता है, जो पीसीसी होते हैं ये जस्ट प्लेन सीमेंट होते हैं, कोई स्टील की रीइंफोर्समेंट नहीं दी होती, तो ये थोड़े से वीक कैटेगरी में आते हैं। वहीं पे अगर हम बात करते हैं आरसीसी की, तो आरसीसी जो होते हैं सीमेंट में हम लोग क्या करते हैं, स्टील की रीइंफोर्समेंट डालते हैं। यानी कि जो अगर आरसीसी का पोल होगा उसके सेंटर में कहीं ना कहीं स्टील की रॉड्स होंगी, स्टील का रीइंफोर्समेंट दिया गया होगा, स्टील की जगह आयरन भी हो सकता है, ठीक है ना। अगर हम बात करते हैं इनके स्ट्रेंथ एंड ड्यूरेबिलिटी की, तो इनकी स्ट्रेंथ और ड्यूरेबिलिटी दोनों कम होती है, यानी कि ज़्यादा ड्यूरेबल भी नहीं होते और स्ट्रेंथ भी इनकी कम होती है पीसीसी की, because of because of the absence of reinforcement. Reinforcement क्योंकि हमने नहीं डाली है इसलिए। वहीं पर अगर हम बात करते हैं आरसीसी की, तो इनकी स्ट्रेंथ भी तगड़ी होती है और ड्यूरेबल भी ज़्यादा होते हैं। क्लियर हो गया यहाँ पे। स्टील की जगह आयरन भी यूज़ कर सकते हो रीइंफोर्समेंट में, बहुत जगह आयरन की सरिया है, हम लोग लोहे की सरिया का इस्तेमाल करते हैं। तो आरसीसी के पोल्स ज़्यादा प्रेफर करेंगे, थोड़े से कॉस्टली ज़रूर पड़ेंगे, लेकिन वो आपको long durability and long and extra strength provide करेंगे compare to the PCC. Now next बात करते हैं कंपैरिजन की। अगर हम सारे पोल जितने भी हमने पढ़े उनको कंपेयर करने की कोशिश करें, तीनों wood, tubular, steel tubular and RCC और we can say that cemented poles, इनको कंपेयर करने की कोशिश करें तो स्ट्रेंथ वाइज देखोगे तो स्ट्रेंथ वाइज सबसे स्ट्रांग होते हैं स्टील ट्यूबलर, क्योंकि आपको पता होगा मैंने बहुत बार बताया स्टील हमेशा स्ट्रेंथ के लिए जानी जाती है। तो स्टील के जो पोल्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेंथ उनकी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। सबसे वीक होते हैं वुड और बीच में एग्जिस्ट करते हैं हमारे सीमेंटेड, ठीक है, जिसके अंदर हम लोग आरसीसी इस्तेमाल कर लें तो स्ट्रेंथ उनकी तगड़ी मिल जाती है। कॉस्ट वाइज बात करें तो कॉस्ट वाइज भी यही सीक्वेंस है, कॉस्ट वाइज सेम सीक्वेंस है, क्यों? क्योंकि जिनकी स्ट्रेंथ ज़्यादा वो महंगे मिलेंगे। ऑल्सो मतलब ये बहुत ही कॉमन सी बात है। तो वुड के पोल जो होंगे वो सस्ते होंगे, स्ट्रेंथ कम है, सस्ते भी हैं। सीमेंटेड पोल सस्ते हैं लेकिन वुड से महंगे क्योंकि इसके अंदर हम रीइंफोर्समेंट का इस्तेमाल कर रहे हैं, सीमेंट की बोरियों के दाम बढ़ गए हैं। और लास्ट है स्टील, ये ऑब्वियस सी बात है, ये महंगे पड़ते हैं, लेकिन इनका इस्तेमाल जब हमें करना होगा, जहाँ पे ज़्यादा स्ट्रेंथ की ज़रूरत होगी वहाँ हम इनका इस्तेमाल करेंगे। तो अगर मेरे, अगर आप बात करते हैं इन तीनों में भाई सबसे ज़्यादा डिमांड किसकी चल रही है, तो सबसे ज़्यादा डिमांड चल रही है आरसीसी के पोल्स की, यानी कि सीमेंटेड पोल्स की सबसे ज़्यादा डिमांड चलती है। और आपको इसीलिए आपने देखा होगा आसपास सबसे ज़्यादा आपको ये सीमेंटेड पोल्स ही देखने को मिलेंगे। तो इनकी डिमांड ज़्यादा है क्योंकि बीच की कैटेगरी है, स्ट्रेंथ भी ठीक ठाक मिल जाती है और कॉस्ट भी ठीक ठाक मिल जाती है, तो इसीलिए हम लोग सीमेंटेड पोल्स का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं। हो सकता है आने वाले समय में हम इनको चेंज करें, अगर हमारे पास जो पावर ग्रिड्स हैं या जो भी Transmission System गवर्न कर रही हैं यूटिलिटीज़, वो अगर कभी-कभी अगर उनको पैसा ज़्यादा इन्वेस्ट करना होगा, स्ट्रेंथ पे ज़्यादा फोकस करेंगी, तो आने वाले समय में हो सकता है कुछ नई टेक्नोलॉजी आ जाए या नया पोल कोई आए या स्टील पोल की तरफ शिफ्ट कर जाए, पर करेंटली सीमेंटेड पोल्स की डिमांड ज़्यादा है। नाउ एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने यहाँ पे ऊपर लिखी हुई है, L T and S T poles. ये बात जितने भी पोल हमने अब तक डिस्कस करे, इनको कंपेयर करा, ये सारे के सारे low tension and high tension pole थे। लेकिन अब हम बात करेंगे ई एच टी यानी कि एक्स्ट्रा high tension वाले, यानी कि transmission line के पोल की। तो वो यूज़ होते हैं आपके Lattice स्टील के। ये इस तरीके से जो बड़े से आप देखते हो तो ये Lattice स्टील के बने होते हैं, ठीक है ना। इनकी खास बात क्या होती है, इनकी मैकेनिकल स्ट्रेंथ जो होती है वो जितने भी आपने पोल देखे उनमें सबसे ज़्यादा हाई होती है, यानी कि अभी जो तीन पोल हमने डिस्कस करे उन तीनों से ज़्यादा इनकी स्ट्रेंथ होती है और होनी भी चाहिए, क्योंकि बहुत ही हाई transmission line जो होती है बहुत हाई वोल्टेज पर काम करती हैं, हाई करंट होता है उनमें और मोटे conductors यूज़ होते हैं। क्योंकि देखो अगर पास की लाइन ख़राब हो जाए कोई tension नहीं है, रिपेयर हो जाएगी। अगर आपके सिटी की लाइन ख़राब हो जाए वो भी ठीक है, लेकिन अगर मान के चलते हैं पूरे लखनऊ से या कोई ग्रिड की जो transmission line है वो डिस्टर्ब हो गई तो बहुत बड़ा फॉल्ट होता है, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, हमारी कोशिश ये रहती है कि जो घर के पास की लाइन है उसमें सस्ता कंडक्टर चलेगा और सस्ते पोल चल जाएंगे। जो high tension line है वहाँ थोड़े से अच्छे कंडक्टर, थोड़ा सा अच्छा पोल, लेकिन जो transmission line है वो डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए, वो स्टेबल रहनी चाहिए, क्योंकि ये डिस्टर्ब होंगी तो बहुत बड़ा एरिया हमारा ब्लैकआउट की तरफ चला जाता है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसलिए इनके ऊपर स्ट्रेंथ पे बहुत ज़्यादा काम किया जाता है। नाउ इनकी लॉन्ग लाइफ होती है, ऑब्वियस सी चीज़ है, लाइफ भी ज़्यादा होती है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये हार्श क्लाइमेट कंडीशन के साथ, आंधी, तूफान, बारिश, धूप, गर्मी, सबके साथ ये लोग क्या करते हैं, विद स्टैंड, ईजिली विद स्टैंड कर लेते हैं, ठीक। नाउ नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं Rail Electric Poles की। ये पोल्स जनरली हमें देखने को मिलेंगे रेलवे ट्रैक्स पे, स्टेशंस के आसपास। और इनकी खास बात क्या होती है, इनकी जो हाइट होती है वो 9 से 13 मीटर ही होती है, बहुत ज़्यादा हाइट इनकी नहीं होती है। और क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, हमें ये जो ऊपर जो वायर चल रहा होता है इसको हमें जो इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन वाले जनरेट जो इंजन्स होते हैं उनसे टच करा के चलना पड़ता है इसको, तो वहाँ से क्या होता है, वहाँ से हम कनेक्टिविटी लेनी पड़ती है, इसीलिए बहुत हाइट इसकी नहीं रखी जाती, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे हमें ग्राउंड क्लियरेंस प्रोवाइड नहीं करवानी है, यहाँ पे हमें एक सप्लाई प्रोवाइड करानी है। क्लियर हो गया।
Now has more strength, obvious सी चीज़ है क्योंकि हाइट कम है, conductors वैसे ही काफ़ी हाई हैवी हैं, तो हमें क्या होगा, स्ट्रेंथ ज़्यादा देनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे क्या होता है, conductors जो होते हैं 25 किलो वोल्ट की लाइन चल रही होती है, ये छोटी मोटी लाइन नहीं है, हाइट कम है, साथ ही साथ इनमें वोल्टेज बहुत हाई है, 25 K V is a strong voltage, तो इसीलिए हमें क्या करना होता है, हाई वोल्टेज हाई करंट चल रहा होता है और हमें क्या करना है, इनको स्ट्रेंथ ज़्यादा देनी पड़ती है, ठीक है। तो इनकी जो स्ट्रेंथ होती है वो जितने भी पोल हैं उन सब में काफ़ी ज़्यादा हाई स्ट्रेंथ होती है और इसी वजह से इनकी कॉस्ट भी ज़्यादा होती है। तो मतलब अगर हम बात करें कि स्ट्रेंथ के हिसाब से देखा जाए तो कॉस्ट इस कैटेगरी में सबसे ज़्यादा, इस कैटेगरी में जो कॉस्ट होगी यानी 25 किलो वोल्ट लाइन के लिए जो हम लोग पोल्स का इस्तेमाल करेंगे 25 केवी की लाइन को कैरी करने के लिए, उनमें उन सारे पोल्स में सबसे ज़्यादा स्ट्रेंथ जो होती है वो हमें Rail Electric Poles की मिलती है। क्लियर हो गया? क्योंकि इनके अंदर क्या होता है, हमें एक साइड में सारा बैलेंस लगा होता है, आप देख सकते हो यहाँ पे। तो ये जो पोल्स होते हैं काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एंड ड्यूरेबल होते हैं, ठीक। साइज़ की बात कर लें तो इनके साइज़ तीन तरीके के होते हैं, 30 किलोग्राम पर मीटर, 37 के जी एंड 45 के जी पर मीटर की स्ट्रेंथ के पोल्स होंगे। यानी कि ये क्या बता रहा है, ये लोड बियरिंग कैपेसिटी बता रहा है कि ये जो पर्टिकुलर पोल है ये अगर एक मीटर पे 30 केजी का लोड ले सकता है और हमारे हैं कितने, 9 से 13 मीटर के पोल्स हैं, ठीक है। तो 9 टू 13 इसे मल्टीप्लाई कर लो, यानी कि इतने केजी का जो लोड है, जो tension है इन वायर्स की, जो स्ट्रेस ये वायर्स दे रहे हैं उसको ये होल्ड कर सकता है, ठीक है। तो this is your load bearing capacity. Generally हम लोग 45 केजी का इस्तेमाल करते हैं। तो आई होप लेक्चर आपको पसंद आया होगा। इसके अंदर हमने अलग-अलग टाइप्स के पोल्स की बात करी, हमने बहुत ही कंसाइज वे में समझाने की कोशिश करी है मैंने कि कौन से पोल कहाँ यूज़ करेंगे। एक आपको ब्रीफ आइडिया दिया है कि कौन से पोल कहाँ यूज़ करते हैं, क्या-क्या उनके फीचर्स होते हैं और कहाँ कहाँ पे किस पोल की क्या वीकनेस एंड क्या स्ट्रेंथ है। high tension low tension वाले पोल्स देखे, फिर हमने transmission line वाले देखे एंड फाइनली हमने रेलवे के पोल्स को देखे। आई होप लेक्चर आपको पसंद आया होगा, पसंद आया तो शेयर करें, लोगों को बताएं इसके बारे में और जिनको ज़रूरत है उन तक ये लेक्चर्स को पहुँचाएँ। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद।